नमस्कार साथियों, NewsClick के Daily Round-up में हम आपका स्वागत करते हैं। सबसे पहले आज की प्रमुख खबरें। बीते 24 घंटे में कोरोना के 15,000 से अधिक मामले दर्ज। आईसीएमआर के इजाजत के बिना पतंजलि की दवाई। गुजरात सरकार ने नहीं मानी प्रवासी मजदूरों पर सुप्रीम कोर्ट की राय। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा जारी ताजा आंकड़ों के मुताबिक बीते 24 घंटों में कोरोना संक्रमण के फिर से सबसे ज्यादा यानी 15,968 नए मामले दर्ज किए गए हैं। नए मामलों में दिल्ली ने महाराष्ट्र को भी पीछे छोड़ दिया है। बीते 24 घंटे में दिल्ली में 3,947 नए मामले दर्ज किए गए हैं। बीते दिन कोरोना संक्रमण के कारण 465 मरीजों की मौत हो चुकी है, जिनमें से 248 लोगों की मौत अकेले महाराष्ट्र में हुई है और कोरोना से पीड़ित 10,495 मरीजों को स्वस्थ भी किया जा चुका है। देश भर में अब कोरोना वायरस से संक्रमित कुल मरीजों की संख्या 4,56,183 हो गई है। स्वस्थ होने वाले मरीजों की दर में भी लगातार बढ़ोतरी हो रही है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताजा जानकारी के मुताबिक अभी तक छप्पन दशमलव सात एक फीसदी यानी दो लाख अंठावन हजार छह सौ पचासी मरीजों को ठीक किया जा चुका है, लेकिन संक्रमण के कारण अब तक कुल 14,476 मरीजों की मौत भी हो चुकी है। इसी के साथ देश भर में कुल सक्रिय मामलों की संख्या बढ़कर यानी कि एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर 1,83,022 हो गई है। Indian Council of Medical Research के मुताबिक जारी आंकड़ों के अनुसार अभी तक कुल तिहत्तर लाख बावन हजार नौ सौ ग्यारह सैंपल की जांच की गई है, जिनमें से दो लाख पंद्रह हजार एक सौ पंचानवे सैंपल की जांच बीते 24 घंटे में हुई है। अब चलते हैं आज की बड़ी खबर पर। जिस पतंजलि का नाम सुनकर एक समय भारतीय विरासत का ख्याल आता था, योग सूत्र के रचयिता का ख्याल आता था, अब उसी पतंजलि का नाम सुनकर विज्ञापन का ख्याल आता है। बाबा रामदेव और सरकार के आपसी साठगांठ से चल रही एक कंपनी का ख्याल आता है। अब की बार पतंजलि ने तो हद कर दी। जो काम अमेरिका ना कर सका, चीन ना कर सका और भारत के वैज्ञानिक ना कर सके, उस काम को करने का दावा पतंजलि ने कर दिखाया है। पतंजलि के सर्वेसर्वा बाबा रामदेव ने कोरोना की दवा बनाने का दावा कर दिया है। Coronil और स्वसारी नाम की दवा लॉन्च करते हुए बाबा रामदेव ने कहा कि इनसे सिर्फ 7 दिन में मरीज 100% ठीक हो जाएंगे। अच्छी बात यह रही कि सरकार ने दवा के लॉन्चिंग के 5 घंटे बाद ही इस प्रचार पर रोक लगा दिया।
सरकार ने कहा कि दवा की वैज्ञानिक जांच नहीं हुई है। आयुष मंत्रालय ने दवा के लाइसेंस सहित पूरे ब्यौरे को मांगा है। मंत्रालय ने दवा में इस्तेमाल मटेरियल, दवा पर रिसर्च की जगहों, अस्पतालों, प्रोटोकॉल सैंपलों का आकार, institutional ethics committee clearance, clinical trial registration और ट्रायल के परिणाम का डेटा मांगा है। पतंजलि ने मंगलवार देर शाम आयुष मंत्रालय को 11 पन्ने का जवाब भेज दिया। इस 11 पन्ने में बाबा रामदेव ने आईसीएमआर से मंजूरी का सवाल पूरी तरह से टाल दिया। रामदेव ने कहा कि गंभीर मरीज ट्रायल में शामिल नहीं थे, उन पर अगले चरण में परीक्षण किया जाएगा। ट्रायल का मतलब यहां पर यह है कि दवा बनाने से पहले कई स्तरों पर उसका ट्रायल किया जाता है और इसमें मरीजों को शामिल किया जाता है, वॉलंटियर मरीजों को शामिल किया जाता है। तो इन मरीजों के ट्रायल में बाबा रामदेव का कहना है कि जो गंभीर कोरोना के मरीज थे उनको इन्होंने इस पे शामिल नहीं किया। पतंजलि ने मेरठ में जिन 70 लोगों के निगेटिव आने का दावा किया, उनमें से सिर्फ 6 लोग ही पॉजिटिव थे, बाकी सब निगेटिव थे। पॉजिटिव के संपर्क में आए थे। उन 6 लोगों का सरकारी अस्पताल में इलाज भी चला। ऐसे में अपनी दवाई से उनके ठीक होने का दावा क्या सही है? मेरठ के सीएमओ यानी कि चीफ मेडिकल ऑफिसर राजकुमार ऐसा नहीं मानते हैं। उनका कहना है कि यह दावा बिल्कुल सही नहीं हो सकता है, क्योंकि अधिकांश मामलों में तो कोरोना के मरीज ठीक ही हो जाते हैं। जरूरत ये देखने की पड़ती है कि गंभीर मामलों में कोरोना के मरीज के साथ दवाएं कैसी प्रतिक्रियाएं कर रही हैं। उत्तराखंड की आयुर्वेद ड्रग्स लाइसेंस अथॉरिटी ने बाबा की दवा पर सवाल उठाया है। अथॉरिटी के उपनिदेशक यानी कि सब डायरेक्टर यतेंद्र सिंह रावत ने बताया कि बाबा रामदेव की कंपनी पतंजलि को कोरोना की दवा के लिए नहीं बल्कि इम्यूनिटी बूस्टर और खांसी जुकाम की दवा के लिए लाइसेंस जारी किया गया था। रावत ने बताया कि उन्हें मीडिया के माध्यम से ही पता चला कि बाबा रामदेव की कंपनी पतंजलि द्वारा कोरोना की किसी दवा का दावा किया जा रहा है, जबकि उन्हें इम्यूनिटी बढ़ाने वाली और खांसी जुकाम की दवा के लिए लाइसेंस जारी किया गया था। उत्तराखंड की आयुर्वेद ड्रग्स लाइसेंस अथॉरिटी ने अब बाबा को नोटिस भेजकर जवाब मांगा है। सरल शब्दों में कहें तो उत्तराखंड की आयुर्वेद ड्रग्स लाइसेंस अथॉरिटी ये कह रही है कि बाबा को लाइसेंस सर्दी जुकाम की दवा बनाने के लिए दिया गया था, लेकिन बाबा ने इस लाइसेंस का इस्तेमाल करके यह दावा प्रस्तुत कर दिया है कि उन्होंने कोरोना का इलाज ढूंढ लिया है। इसके साथ और भी कई सारे सवाल उठते हैं कि बिना सरकारी मंजूरी का प्रचार कैसे हुआ। दवाइयां अचानक तो बन नहीं जाती हैं, इन्हें कई चरणों से गुजरना पड़ता है। इन चरणों की जानकारी मिले बिना अचानक दवाई बना लेना जैसा प्रचार कैसे संभव हुआ? पतंजलि करोड़ों का टर्नओवर वाला प्रतिष्ठान है। ऐसे संस्थान में ऐसे लोग भी होंगे जो जानते होंगे कि दवा या वैक्सीन बनाने की बेसिक प्रक्रिया क्या है। इन लोगों ने ऐसा भ्रम फैलाने से पतंजलि को रोका क्यों नहीं? अगर रोका तो पतंजलि ने ऐसा किया क्यों?
सबसे बड़ा सवाल कि कोरोना पूरी दुनिया में फैला है, किसी दवा का सत्यापन यानी कि वेरिफिकेशन तभी संभव है जब पूरी दुनिया में इस काम के लिए निर्धारित संस्थाएं इस दवा का सत्यापन कर लें और कह दें कि इस दवा का इस्तेमाल सार्वजनिक तौर पर यानी कि पब्लिक के लिए किया जा सकता है। क्या Patanjali की दवा इस प्रक्रिया से गुजरी? क्या इसमें सरकार की मिलीभगत तो नहीं है? क्या ऐसा तो नहीं है कि सरकार कोरोना को चुनावी रणनीति के लिहाज से देख रही है और आम जनता के बीच फर्जी खबरें फैलाकर भ्रम की बुनियाद पर अपना वोट बैंक तैयार करने में लगी हुई है? अब चलते हैं गुजरात की तरफ और गुजरात के प्रवासी मजदूरों की तरफ। मालिकों के साठगांठ से सजी सरकार में मजदूरों का हितैषी कोई नहीं है। सुप्रीम कोर्ट के कहने के बाद भी सरकारों ने मजदूरों के लिए वह नहीं किया जो उन्हें करना चाहिए था। 18 मई को अहमदाबाद में 35 प्रवासी मजदूरों को कथित तौर पर दंगा, पथराव और बर्बरता का तांडव करने के लिए गिरफ्तार कर लिया गया था। करीब 100 प्रवासी मजदूर लॉकडाउन में घर वापस भेजने के इंतजाम की मांग करते हुए पुलिस से भिड़ गए थे। उनमें से 35 मजदूरों को महामारी रोग अधिनियम और आपदा प्रबंधन अधिनियम का उल्लंघन करने के लिए हिरासत में ले लिया गया था। एक महीने की जेल काटने के बाद इन्हें 23 जून को जमानत मिली। जमानती आदेश ने इस बात को नोट किया कि प्रवासी श्रमिक बहुत अधिक पीड़ित हैं और निश्चित रूप से अपराधी नहीं हैं। इनके पास काम नहीं था, पैसा नहीं था, खाना खाने के लिए भोजन नहीं था, इसलिए इनकी गिरफ्तारी गलत है। बिना किसी शर्त के इन्हें व्यक्तिगत बॉन्ड के एवज में तुरंत रिहा कर दिया जाए। 9 जून को सुप्रीम कोर्ट ने राज्यों को आपदा प्रबंधन यानी कि डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट की धारा 51 के तहत अभियोजन शिकायतों की वापसी पर विचार करने को कहा और प्रवासी मजदूरों के खिलाफ दर्ज किसी भी तरह के अपराधों पर पुनः विचार करने के लिए कहा, जिन पर लॉकडाउन के उपायों का उल्लंघन करने का आरोप लगाया गया था। सरल शब्दों में कहा जाए तो सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि लॉकडाउन के दौरान जिन प्रवासी मजदूरों पर केस दायर किया गया है उन केसों पर पुनः विचार किया जाए, अगर हो सके तो मामले को रफा दफा कर दिया जाए, उसको सुलटा दिया जाए। गुजरात सरकार ने ऐसे मामले को वापस नहीं लिया। मजदूरों के लिए जमानत लेने वाले वकील नीरव मिश्रा का कहना है कि केस वापस नहीं लेने की वजह से मजदूरों को बहुत अधिक परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। मजदूरों को अपने घर राज्य में वापस जाने की इजाज़त तो दी जा सकती है, लेकिन मुकदमा शुरू होने पर उन्हें अहमदाबाद में मौजूद रहना होगा। यह सब तो ठीक है अगर वे काम के लिए वापस अहमदाबाद आते हैं, लेकिन तब क्या होगा जब उन्हें काम के लिए मुंबई जाना पड़े, या तब क्या होगा अगर वे अपने गांव में रहने का फैसला कर लेते हैं।
गिरफ्तार किए गए 35 मजदूर अहमदाबाद के भारतीय प्रबंधन संस्थान यानी कि इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट के नए भवन को बनाने में लगे हुए थे। भारतीय प्रबंधन संस्थान ने परिसर के निर्माण के लिए 300 करोड़ का कॉन्ट्रैक्ट पीएसपी प्रोजेक्ट्स लिमिटेड को दिया था। इन दोनों जाने माने संस्थानों, संगठनों की यह जिम्मेदारी बनती थी कि वह मजदूरों की जिम्मेदारी को उठाएं, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। अब चलते हैं अंतिम खबर की तरफ। लॉकडाउन के समय सभी लोगों को अकेले रहना पड़ा, घरों के अंदर रहना पड़ा, इस समय मानसिक तनाव से भी गुजरना पड़ा। इन्हीं सब विषयों पर बातचीत की है हमारे सहयोगी सत्यम ने मनोविश्लेषक आलोक सरीन से। सुनिए उनकी बातचीत का यह हिस्सा।
सबसे पहली बात तो ये हमें समझना है कि जो महामारी, जो इन्फेक्शन है उसका प्रभाव और जो इस इन्फेक्शन के डर की वजह से हो रहा है, इस डर का प्रभाव दो अलग-अलग चीज़ें हैं। ये दोनों एक दूसरे से बिल्कुल जुड़ी हुई हैं और इंटरकनेक्टेड ज़रूर हैं, पर हैं अलग। और सवाल ये है कि इस डर या इस एंजाइटी से कोई भी बचा नहीं है, कोई इम्यून नहीं है। और और अगर हम देखें तो वो जो डर है या जो प्रभाव है, वो जो आम आदमी है उस पे तो उसका असर है ही, पर इसका असर हर एक पे है। हर जो जो मरीज है, जो सड़क पे चलता हुआ रा, रास्ते पे चलता हुआ आदमी है, जो पॉलिसी मेकर है, जो ये जो डिसाइड करता है कि क्या करना है नहीं करना है, जो उस पॉलिसी का जिस पे प्रभाव होता है, इन सभी पे इसका फर्क पड़ता है, इस एंजाइटी का। तो इस एंजाइटी को समझना अपने आप में बहुत ज़रूरी है। तो इस अब हुआ ये है कि सभी इस एंजाइटी से, इस डर से प्रभावित हैं, कुछ कम और कुछ ज़्यादा। और इस की वजह से जो नॉर्म है, जो प्रिवेलिंग नॉर्म है, वो बदल गया है। वो एंजाइटी का एक नॉर्म हो गया है। और इसका हर इंसान पे फ़र्क एक इफ़ेक्ट होगा, फ़र्क प्रभाव होगा। तो सवाल ये कि हमने करना क्या है इसके बारे में, और इसका एक फॉर्मूलेक या एक सिंपल सा जवाब नहीं हो सकता है कि आप ये चार चीज़ें करें और आ, इससे आप बचे रहेंगे, आ, आपकी मेंटल और फिजिकल हेल्थ भी बची रहे, दोनों सेफ या और सिक्योर रहेंगे। कि ऐसे फॉर्मूला है नहीं। अगर होते तो फिर बहुत अच्छी बात होती और बहुत कन्वीनियंट होता सबके लिए, पर वो फिजिकल हेल्थ और Mental health दोनों के लिए ये ऐसे फॉर्मूले हैं नहीं। तो आजकल इंटरनेट पे, फेसबुक पे बहुत सारे वीडियोस हैं कि हमने अपना किस तरह से ख्याल रखना है, और कई लोगों का ये कहना है कि ये बहुत फ़ायदेमंद है और कई लोगों का ये कहना है कि बहुत आ, इनका कोई फ़ायदा नहीं। तो वो क्या है? वो बेसिकली कॉमन सेंसिकल चीज़ें हैं कि अपने आप को बिजी किस तरह से रखा जाए, अपने आप को व्यस्त किस तरह से रखा जाए, एक्सरसाइज का एक रूटीन बनाया जाए, आ, कोई ऐसी इंटरेस्ट या हॉबीज़ शुरू कर दी जाए जो इंसान पहले नहीं करता था। बहुत लोग खाना बनाना सीख रहे हैं, बहुत लोग झाड़ू पोंछा करना, बर्तन मांजना शुरू कर दिया है। घर के स्पेशली लॉकडाउन के टाइम जबकि और कोई तरीका नहीं था और कोई तरकीब नहीं थी, तो किस तरह से चलाया जाए, रोज़मर्रा की ज़िंदगी किस तरह से चलाई जाए, इन सब में ये चीज़ें बहुत यूज़फुल, बहुत फ़ायदेमंद थी। और ये नहीं कि इनका कोई वैल्यू नहीं है या इनकी कोई कोई इनका बेनिफिट नहीं है, पर हमें इस बात का भी याद रखना है कि ये चीज़ें उन लोगों के लिए बहुत फ़ायदेमंद हैं जो कि हमारे और आपकी तरह घरों में रह रहे हैं, जो प्रिविलेज्ड हैं, ठीक है। प्रिविलेज्ड होने की वजह से ये नहीं है कि ये चीज़ें फ़ायदेमंद नहीं रहेंगे, ये तब भी फ़ायदेमंद रहेंगे और ये हमारे लिए तब भी ज़रूरी है। पर प्रिविलेज्ड होने की वजह से हमें सिर्फ जो एडवांटेजेस हमें वो प्रिविलेज देता है उससे बाहर हट कर या उससे ज़्यादा बड़ी अपनी सोच रख कर उन लोगों के बारे में अगर हम सोचें जिनको ये प्रिविलेज नहीं है, तो उसमें सिर्फ हमारा ही नहीं, दूसरों का ही नहीं, समाज का ही नहीं, पर सभी का फायदा होने की संभावना है। क्योंकि देखिए, ये एक बहुत पैराडॉक्सिकल किस्म की या अजीब किस्म की सिचुएशन है, क्योंकि एक तरफ और बहुत ऑपोजिट्स हैं इसमें, क्योंकि एक तरफ से देखा जाए तो ये वायरस जो है ये देसी वायरस तो है नहीं, बाहर से आया है। बाहर से जो इंटरनेशनल ट्रैवलर्स हैं उनकी वजह से आया है, जो प्रिविलेज लोग हैं उनकी वजह से आया है। और दूसरी तरफ से देखा जाए तो ये भी बिल्कुल साफ है कि इसका इसकी वजह से जो सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट है, जो सबसे ज़्यादा प्रकोप है, वो उन पर है जिनका सबसे कम प्रिविलेज है, जो सोशो इकोनॉमिक कारणों से, जो आमदनी की वजह से या आ, जिनको लाइवलीहुड नहीं है, जिनको काम करने की आ, वो व्यवस्था नहीं है, उन पे प्रकोप सबसे ज़्यादा है। तो ये बहुत ज़रूरी बन जाता है कि हमेशा इन चीज़ों की जो इंटरकनेक्शंस हैं वो हमें देखना है। और हमेशा ये हर हर महामारी में, हर डिज़ास्टर में, हर लड़ाई झगड़े में, हर वर्ल्ड वॉर में, हर पार्टीशन के टाइम जो इतना ज़बरदस्त माइग्रेशन हुआ था, तो जो इम्पैक्ट इन सोशल अपहीवल्स का होता है, उसका जो सबसे ज़्यादा वल्नरेबल, जो सबसे ज़्यादा और कारणों से कमज़ोर वर्ग होंगे, उस पे इम्पैक्ट सबसे ज़्यादा होगा।
हमारी खबरों से जुड़ने के लिए आप NewsClick के वेबसाइट, NewsClick के ट्विटर, NewsClick के फेसबुक से जुड़ सकते हैं और हमारे वीडियो को आप NewsClick के यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं। शुक्रिया, आप देखते रहिए NewsClick.